आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी Oppo का फ़ोन और अगर आपके फ़ोन का प्ले स्टोर वर्क नहीं कर रहा है या फिर आप अपने फ़ोन के प्ले स्टोर से कुछ भी डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो आप प्ले स्टोर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो आपको सबसे पहले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर एक ऑप्शन सर्च करना है ऐप मैनेजमेंट का। आपको इस तरह से मिल जाएगा नीचे की तरफ ऐप मैनेजमेंट पर आप टच कर दीजिए। टच करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा और उसके बाद आपके फ़ोन की सभी एप्लीकेशंस आ जाएंगी। आपको एक ऑप्शन मिलेगा शो सिस्टम प्रोसेसेस, इस पर आप टच कर दीजिए। तो यहाँ पर टच करने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल जाएगा प्ले स्टोर का। तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ आकर ढूंढ लीजिए, आप देख सकते हैं इस तरह से मिल जाएगा गूगल प्ले स्टोर। इस पर आप टच कर दीजिए। एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप का। फोर्स स्टॉप पर आपको टच करना है। दोबारा से यहाँ पर फोर्स स्टॉप कर दीजिए। एक ऑप्शन है स्टोरेज यूसेज, इस पर आपको टच करके एक ऑप्शन आएगा क्लियर डेटा का, यहाँ पर टच कर दीजिए। क्लियर या फिर ओके का ऑप्शन आएगा तो कर दीजिए। उसके बाद बैक आना है। एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको डेटा यूसेज, यहाँ पर टच करना है आपको और एक ऑप्शन मिल जाएगा नेटवर्क परमिशंस का, यहाँ पर टच करिए और वाईफाई एंड मोबाइल डेटा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद बैक आइए, परमिशंस का एक ऑप्शन है, यहाँ पर टच करके सारी परमिशंस को अलाउ कर दीजिए। उसके बाद आपको बैक आ जाना है और यहाँ पर आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में ऊपर ही एक ऑप्शन मिलेगा डुअल सिम का, इस पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर आप जिस भी सिम का नेट यूज़ करते हैं उस सिम पर टच कर दीजिए। जैसे कि हम सिम वन का नेट यूज़ करते हैं तो इस पर हम टच कर देते हैं। आपको अपने फ़ोन में डेटा रोमिंग को ऑन करना है। उसके बाद वोल्टी कॉल्स का एक ऑप्शन है, इसे चालू कर दीजिए। प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का एक ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर आपको टच करना है। फोर जी का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप टच कर दीजिए। उसके बाद एक ऑप्शन है एक्सेस पॉइंट नेम, यहाँ पर टच करना है आपको। नीचे एक रीसेट का ऑप्शन आ जाएगा, रीसेट पर टच कर दीजिए। दोबारा से यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीसेट एक्सेस पॉइंट्स, इस पर आपको टच कर देना है। आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है, उसके बाद आपको एक मैसेज शो होगा। उसके बाद आप बैक आ जाइए और अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिए। उसके बाद आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।